जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अभी कुछ ही दिनों पहले हम लोगों ने दिल्ली के दलीला होटल का एक मामला देखा था, जिसमें कि एक आदमी ने खुद को सऊदी की शेख फैमिली का बताते हुए वहाँ पर करीब छः महीने स्टे किया था और उसके बाद बिना बिल चुकाए वो व्यक्ति वहाँ से भाग खड़ा हुआ था। हालांकि तेईस लाख रुपए का बिल जो बकाया था उसमें से उसने करीब दस लाख रुपए चुका दिए थे, मतलब करीब तैंतीस चौंतीस लाख का बिल था। दस लाख रुपए चौकाने चुकाने के बाद भी तेईस लाख रुपए का बिल बकाया था। बाद में वो व्यक्ति कर्नाटका से पकड़ा गया और पता ये चला कि उस व्यक्ति को लग्जरी जगहों पर रहने की आदत है। अब एक ऐसा ही मामला दोबारा से प्रकाश में आया है पंजाब से, जहां पर कि दो लोगों ने छः महीने होटल में रहकर खूब मौज मस्ती उड़ाई, लेकिन जब बिल चुकाने की बारी आई तो निकल लिए और अब उनकी लग्जरी गाड़ियों को बेचा जाने वाला है। चंडीगढ़ में होटल बिल की रिकवरी का दिलचस्प मामला सामने आया है। यहाँ दो गेस्ट लग्जरी होटल में रुके, छः महीने तक खूब मौज मस्ती भी करी। जब उन्नीस लाख का बिल देने की बारी आई तो खिसकने लगे। ये देख होटल मैनेजमेंट ने उनकी लग्जरी गाड़ियां ऑडी और क्रूज को ही जब्त कर लिया, जिनकी कीमत करीब करीब अंठावन लाख है। इस घटना को पाँच साल बीत चुके हैं, लेकिन वे दोनों अपनी गाड़ियां तक लेने के लिए नहीं आए। अब Chandigarh industrial and tourism development corporation मतलब कि सिडको चौदह फरवरी यानी कि वैलेंटाइन डे के दिन इन दोनों लग्जरी गाड़ियों को नीलाम करने जा रहा है। चंडीगढ़ के पॉश सेक्टर 17 में सिडको शिवालिक व्यू के नाम से फाइव स्टार होटल चला रहा है। साल 2018 में यहाँ अश्विनी कुमार चोपड़ा और रमनीक बंसल नाम के दो कस्टमर आए। वे छः महीने तक होटल में रहे। उन्होंने यहाँ खूब मौज मस्ती करी और होटल की हर सुविधा का भी लुत्फ उठाया। जब उन्होंने चेकआउट किया तो होटल ने उन्हें 19 लाख रुपए का बिल थमा दिया। ये बिल देखकर दोनों की हालत पतली हो गई। पहले तो दोनों ने वहां से खिसकने की कोशिश करी, मगर होटल की सिक्योरिटी ने उनको पकड़ लिया, जिसके बाद उन्हें बिल भरने के लिए कहा गया। उन्होंने बिल देने के नाम पर छः छः लाख रुपए के तीन चेक दे दिए। जब होटल ने ये चेक बैंक में जमा किए तो वे बाउंस हो गए। इसके बाद होटल ने उनकी ऑडी क्यू थ्री और शेवरले क्रूज गाड़ी को गिरवी रख लिया। इस घटना को पाँच साल बीत गए, लेकिन वे गाड़ियां लेने वापस नहीं आए। इसके बाद होटल ने इन्हें बेचकर भरपाई करने की अब योजना बनाई है। साल 2020 में किराए की भरपाई के लिए सिडको ने रमनीक बंसल को पार्टी बनाते हुए ये केस चंडीगढ़ जिला अदालत में दायर किया था। मामले में मार्च 2021 में कोर्ट सुनवाई के दौरान रिपोर्ट का हवाला दे कहा गया था कि मामले में प्रतिवादी पक्ष मतलब कि कार मालिक रमनीक बंसल को भेजे गए समन वापस आ गए थे। घर पर ताला लगा हुआ था और वो किराए पर रहते थे। वहीं दूसरा पता होशियारपुर का था, जहां समन भेजे गए थे। हालांकि प्रतिवादी पक्ष की कोई जानकारी न मिलने पर अगस्त 2021 में पब्लिकेशन भी करवाया गया, मगर कोर्ट में कोई पेश नहीं हुआ। ऐसे में एक्सपार्टी कार्रवाई शुरू कर केस को आगे बढ़ाया गया था। वहीं मामले में अन्य कार मालिक को उनकी आरसी के आधार पर समन जारी किया गया था, मगर वो भी पेश नहीं हुआ। सितंबर 2021 में पब्लिकेशन के आदेश दिए गए थे, वो तब भी पेश नहीं हुआ, जिसके बाद नवंबर 2021 में उन्हें भी एक्स पार्टी पर केस आगे चलाया गया। रिपोर्ट में आया कि वो तीन साल से संबंधित पते पर नहीं रह रहा है। मामले में पी बी दस सी एफ ट्रिपल जीरो नौ कार किसी अश्विनी कुमार चोपड़ा के नाम पर रजिस्टर्ड थी, तो वहीं P C L double zero eight two Ramnik Bansal के नाम पर। रमनीक बंसल का चंडीगढ़ के सेक्टर अड़तालीस सी और उनचास बी का एड्रेस कागजों में था, हालांकि वो वहां पर रहता नहीं था। वहीं सेक्टर चवालीस ए के पते पर भी कोई नहीं रहता था।
इसके अलावा उसके बेटे के पास इंडस्ट्रियल एरिया फेज वन में भी एक अर्जी भेजी गई थी जो कि सर्व हो गई थी। हालांकि रमणीक बंसल पेश नहीं हुआ। वहीं रिपोर्ट में पता चला कि दोनों में से एक कार ब्लैक लिस्टेड है, तो वहीं दूसरी कार पीबी दस सी एफ ट्रिपल जीरो नौ का बैंक से लोन चल रहा है। इस पर सिडको ने कहा है कि नीलामी की रकम से पहले क्रेडिटर्स का रकम चुकाएंगे और उसके बाद अपनी रिकवरी करेंगे। इस संबंध में सिडको के general manager finance and accounts ने एफिडेविट भी दायर किया था। कोर्ट से परमिशन लेने के बाद होटल ने इनकी नीलामी की तारीख तय कर दी है। इन्हें चौदह फरवरी को नीलाम किया जाएगा। इसमें पैंतालीस लाख की ऑडी क्यू थ्री का रिजर्व प्राइस दस लाख और सवा तेरह लाख की शेवरले क्रूज गाड़ी का रिजर्व रेट डेढ़ लाख रुपए रखा गया है। ऑडी दो हज़ार बारह और क्रूज करीब करीब दो हज़ार सोलह मॉडल की गाड़ी है। अब ये जो एक मामला निकल कर सामने आया है, ये अपने आप में ही काफ़ी ज़्यादा हैरत कर देने वाला मामला इसलिए है क्योंकि बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा जाता है कि लोग अपने शौक पूरे करने के लिए किस हद तक चले जाते हैं। अब यहाँ पर आप मुझे खुद ही ज़रा सोच के बताइए कि छः महीने तक होटल में रहना मतलब मजाक बात नहीं होती। एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन तक समझ में आते हैं, लेकिन छः महीने तो भाई उन्नीस लाख का बिल तो आएगा ही। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।